हे एवरीवन, हेलो मेरे बच्चों, क्या हालचाल। तो भाई dual nature of radiation matter खत्म हो चुका है। हमने प्रॉपर्टीज ऑफ फोटॉन देखा, हमने फोटो इलेक्ट्रिक इफेक्ट देखा और फिर लास्ट में मैटर वेव भी कल खत्म कर लिया था। तो बेटा आज का जो टॉपिक है वो है एटम्स, ठीक है। और एटम्स अगेन आपको बहुत आसान लगता होगा बिकॉज केमिस्ट्री में भी पढ़ते हो आप इसके क्वेश्चंस, है ना, और फिजिक्स में भी पढ़ते हो। तो चलिए फिजिक्स वाला जो भी पोर्शन है उसको खत्म करते हैं और इसके क्वेश्चंस करते हैं। ये आज का लेक्चर जो है उसमें ऐसा नहीं कि पूरा खत्म होगा, आज का लेक्चर थोड़ा इंट्रोडक्टरी है बट बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि बोर मॉडल के सभी इंपॉर्टेंट बातें यहाँ पे आज कर दी जाएंगी। उसके बाद जो एनर्जी लेवल्स होते हैं, जो आपका लाइमन बामर पाश्चन होता है, वो सब बेटा अगली क्लास में करके पूरा चैप्टर खत्म कर दूंगा, ठीक है। तो आओ शुरू करते हैं। इस चैप्टर की शुरुआत इस बात से होती है भाई, ये वैसे माइंड मैप है जो लास्ट में आपको मिल जाएगा, है ना। इस बात से होती है कि अलग अलग मॉडल्स आए एटम्स को लेके। सबसे पहले जॉन डाल्टन ने बोला कि भाई एटम एक टाइनी छोटा सा इनडिस्ट्रक्टिबल पार्टिकल है जिसको आप डिस्ट्रक्ट नहीं कर सकते, तोड़ नहीं सकते, विथ नो इंटरनल स्ट्रक्चर, कोई इंटरनल स्ट्रक्चर नहीं होता है। बाद में जब इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी करी जे जे थॉम्सन ने, तो उन्होंने कहा कि नहीं नहीं ऐसा नहीं है, अंदर इलेक्ट्रॉन्स कहीं कहीं पाए जाते हैं, जैसे तरबूज के अंदर बीज पाए जाते हैं वैसे कुछ, ठीक है। फिर आए बेटा रदरफोर्ड, रदरफोर्ड 1911 में इन्होंने बोला कि भाई एक छोटा सा न्यूक्लियस होता है बीच में और उसके अराउंड आपका इलेक्ट्रॉन ऐसे ऐसे गोल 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 घूम रहा होता है, है ना। तो इसी मॉडल पे थोड़ा सा और बेटरमेंट आई, इसके जो ड्रॉबैक्स थे उसको हटाया और फिर बोर मॉडल आया जो कि किसी भी सिंगल इलेक्ट्रॉन एटम के लिए वैलिड है। बट स्टिल बहुत ज्यादा क्लियर पिक्चर नहीं है कि भाई एटम के अंदर क्या हो रहा होगा। आपने बहुत सारी चीजें सुनी कि हाइजेनबर्ग अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल वगैरह, है ना। तो ऑलरेडी जो है रिसर्च चल रहा है, हिग्स बोसोन एक्सपेरिमेंट चला था कुछ टाइम पहले, तो रिसर्च आर कंटिन्यूइंग, बट अभी तक हमारे पास जो सिलेबस में पढ़ने के लिए है वो क्या है, बोर मॉडल, है ना। मेनली बोर मॉडल से आपके सवाल बनते हैं। बट हाँ, यहाँ पे भी कुछ कुछ इंपॉर्टेंट बातें हैं जो हमें सीखनी है और जहां पे क्वेश्चंस करने हैं। तो आइए बेटा चैप्टर की शुरुआत कर लेते हैं। देखिए रदरफोर्ड ने क्या देखा था, सबसे पहले आपको वो बताते हैं। रदरफोर्ड ने क्या किया, एक गोल्ड फॉइल लिया, है ना। गोल्ड फॉइल के ऊपर अल्फा पार्टिकल्स भेज दिया। अब ये अल्फा पार्टिकल्स क्या होते हैं भाई, तो आपको पता होगा, नहीं पता तो मैं बता देता हूं। अल्फा पार्टिकल जो है ना बेटा, वो हीलियम न्यूक्लियस है, हीलियम न्यूक्लियस यानी कि टू एच ई फोर, सही है, टू एच ई फोर। इसी को हम लोग क्या बोलते हैं बेटा, अल्फा पार्टिकल बोलते हैं। पहले पता नहीं था कि हीलियम न्यूक्लियस है, लोगों ने अल्फा अल्फा बोलना शुरू किया था, बाद में पता चला अच्छा ये तो हीलियम न्यूक्लियस है। हीलियम न्यूक्लियस मतलब उसके पास, ये आपका अगर हीलियम का न्यूक्लियस है तो इसके पास बेटा दो प्रोटॉन होंगे। ये देखो, ये प्रोटॉन का नंबर बताता है, आपको पता होगा। और ये चार क्या बताता है, चार बता रहा है कि प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन कितने हैं। तो सोचो दो प्रोटॉन है और टोटल प्रोटॉन प्लस न्यूट्रॉन चार है, तो न्यूट्रॉन कितने हुए? तो वो भी तो दो ही हुए, है ना। तो दो neutron, so that two plus two यहाँ पे फोर आ जाएगा। ये टोटल बताता है, है ना, ये बताता है आपको कितने प्रोटॉन है प्लस कितने न्यूट्रॉन है, और ये बताता है सिर्फ प्रोटॉन कितने हैं, ठीक है। इसको ऐसा भी लिख सकते हैं ए एक्स जेड के फॉर्मेट में, जेड ये वाला नंबर है जो नंबर ऑफ प्रोटॉन बता रहा है, A total number of nucleons बता रहा है। अब सवाल ये है कि अल्फा पार्टिकल को जब भेजा गया तब क्या हुआ? जब अल्फा पार्टिकल को भेजा गया ना बेटा गोल्ड फॉइल के अंदर, तो देखा गया कि ज्यादातर अल्फा पार्टिकल अनडिफ्लेक्टेड पार कर गए उसको। ये देख रहे हो, ऐसे आए उसको पार कर गए, देखो ज्यादातर, ज्यादातर पार कर गए। इससे क्या पता चला सर? इससे पता चला कि ज्यादातर एरिया जो है एटम के अंदर का वो खाली है, वहां पे कुछ नहीं है, एम्प्टी स्पेस बहुत है। तो एम्प्टी स्पेस से ये अल्फा पार्टिकल निकल के उधर चला गया। But some alpha particles are deflected by small angle. कुछ अल्फा पार्टिकल छोटे मोटे एंगल पे ऐसे डिफ्लेक्ट भी हुए। ये देखो ऐसे जा रहे थे, ऐसे डिफ्लेक्ट हो गए, ऐसे जा रहे थे, ऐसे डिफ्लेक्ट हो गए, तो डिफ्लेक्ट भी हुए, कुछ कुछ डिफ्लेक्ट भी हुए। अब अल्फा पार्टिकल के पास कैसा चार्ज है? पॉजिटिव। ये देखो हीलियम न्यूक्लियस है ना, इसके पास प्रोटॉन और न्यूट्रॉन है। न्यूट्रॉन का कोई चार्ज तो होता नहीं है बेटा, तो प्रोटॉन का चार्ज क्या होगा? पॉजिटिव होगा। तो अल्फा पार्टिकल के पास अगर पॉजिटिव चार्ज है और कोई पॉजिटिव चार्ज ऐसे मान लो मूव कर रहा है वी वेलोसिटी से, तो यहां पे किस चीज को देख के वो डिफ्लेक्ट हो जाएगा बेटा? अनदर पॉजिटिव चार्ज को देख के ऐसे डिफ्लेक्ट हो जाएगा, थोड़ा दूर, पास थोड़ी ना जाएगा, दूर जाएगा। तो इससे पता चला कि अच्छा न्यूक्लियस के पास पॉजिटिव चार्ज होता है, न्यूक्लियस के पास पॉजिटिव चार्ज होता है, जिस पॉजिटिव चार्ज ने अल्फा पार्टिकल को थोड़ा दूर भगा दिया, बोला मैं भी पॉजिटिव तू भी पॉजिटिव, दूर भाग जाए यहां से, ठीक है। और ओकेजनली एक अल्फा पार्टिकल ट्रैवल बैक कर जाता है from the foil. Travel back मतलब 180 डिग्री पे वापस आ जाता है, गया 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 वापस आ गया, है ना। ऐसा क्यों हुआ? ऐसा तब होता होगा जब ये अल्फा पार्टिकल बिल्कुल इस न्यूक्लियस की सिधाई पे ऐसे जाए, एकदम सीधा सीधा, और रिपल्शन की वजह से इसी डायरेक्शन में वापस लौट आए, ठीक है। तो इससे क्या क्या पता चला? इससे पता चला कि भाई एटम का ज्यादातर एरिया कैसा है बेटा? खाली है, ठीक है, और बीच में कोई बहुत, अ, यू नो पॉजिटिव चार्ज रखा हुआ है जो अल्फा पार्टिकल को डिफ्लेक्ट कर रहा है, कभी-कभी वापस भी भेज देता है। तो इससे एक मॉडल निकल के आया कि भाई किसी भी एटम में बीच में एक न्यूक्लियस होता है, ये न्यूक्लियस है आपका, और इसके अराउंड जो इलेक्ट्रॉन्स हैं वो ऐसे चक्कर लगाते हैं, है ना, ऐसे चक्कर लगाते हैं। अब ये सब खाली स्पेस आप देख रहे हो, यहां से अल्फा पार्टिकल गुजर गया था। जब अल्फा पार्टिकल न्यूक्लियस के क्लोज होके ऐसे निकला था तो डिफ्लेक्ट हो गया था, है ना। ये देखो अल्फा पार्टिकल अगर ऐसे आया तो ऐसे डिफ्लेक्ट होके चला गया। जो अल्फा पार्टिकल बिल्कुल नाक की सिधाई पे आया था न्यूक्लियस के, वो वापस भी आ गया था, और बाकी जो दूर से थे वो अनडिफ्लेक्टेड आगे चले गए थे, ठीक है। तो ये बेसिक सा आपका Rutherford alpha particle scattering model की फाइंडिंग्स हैं, जिससे एक बेसिक इंटरनल स्ट्रक्चर पता चलता है अपने को ATOMS का, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया। अब देखो ये क्या बता रहा है, यहां से आपने देखो, यहां से आपने देखो बेटा, अल्फा पार्टिकल को भेजा है, ठीक है, ये अल्फा पार्टिकल गया, ये है आपका गोल्ड फॉइल। देखो अलग अलग एंगल पे डेविएट हुआ, कोई थीटा एंगल पे, कोई किसी एंगल पे, कोई किसी एंगल पे, है ना। ज्यादातर जो है वो सीधे सीधे चले गए और कभी कभार वापस भी आया। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि किस एंगल पे, है ना, कितने पार्टिकल्स रहे होंगे, तो उसका एक रिलेशन है। देखो क्या रिलेशन है बताता हूं। किस एंगल पे कितने पार्टिकल्स होंगे उसका ग्राफ ऐसा बनता है। इसको मैं अलग से बना के समझाऊं आपको। देखो ये आप ऐसे समझो कि इस तरफ मान लो एंगल है, तो एंगल कहां से शुरू होगा, जीरो से, कहां तक मैक्सिमम जाएगा, वो 180, है ना भाई, ऐसे जाके वापस आ गया तो 180, सीधा सीधा चला गया तो जीरो, ठीक है। तो नंबर ऑफ पार्टिकल्स किसी भी गिवन थीटा पे वो ऐसे वेरी करते हैं, ठीक है। अब इस वेरिएशन का इक्वेशन भी बताऊंगा, बट पहले इसको समझो आप। हमने क्या बोला, most of the particles are undeflected, ये बोला ना, ज्यादातर पार्टिकल्स क्या है, अनडिफ्लेक्टेड है। अनडिफ्लेक्टेड मतलब ऐसे आए ऐसे ही चले गए, मतलब जीरो डिग्री पे। तो देखो ये आपका जीरो डिग्री बेटा, ये थीटा है, ये जीरो डिग्री है। तो जीरो डिग्री पे देखोगे तो नंबर ऑफ पार्टिकल्स बहुत हाई दिख रहे होंगे, दिख रहे हैं, बहुत हाई है। ये नंबर ऑफ पार्टिकल्स बता रहा है ये वाला एक्सेस, तो यहाँ पे बहुत हाई पार्टिकल्स हैं जीरो डिग्री पे। जैसे जैसे एंगल बढ़ रहा है आपका, कि मान लो थर्टी डिग्री पे कितने हैं, फोर्टी डिग्री पे कितने हैं, है ना, पचास डिग्री पे कितने हैं, तो नंबर कम होता जाता है। थर्टी पे कम होगा, फोर्टी पे और कम होगा, और कम होगा। तो देखो मान लो यहाँ पे थर्टी है, यहाँ पे फोर्टी है, यहाँ पे फिफ्टी है, कम होता जा रहा है नंबर, है ना, कम होता जा रहा है। और 180 डिग्री आते आते ये नंबर ऑलमोस्ट जीरो हो जाता है, क्योंकि हम बोलते हैं ओकेजनली एक आधा पार्टिकल, एक पार्टिकल ही डिफ्लेक्ट होता है, है ना। तो इतने सारे पार्टिकल में एक आध पार्टिकल ही डिफ्लेक्ट होता है। तो देखो लगभग जीरो हो गया, एकदम छोटा सा नंबर आपको दिख रहा है। 180 आते आते बहुत छोटा सा नंबर आपको दिख रहा है। अब इसका जो वेरिएशन है बेटा, एग्जैक्ट वेरिएशन, वो ये है, n theta is proportional to cosec की पावर फोर थीटा बाई टू। वैसे इस पे क्वेश्चन तो नहीं आता है नीट में, बट फिर भी याद रखो, है ना, proportional to cosec theta by two की पावर फोर, है ना, कॉसेक थीटा बाई टू की पावर में फोर। अच्छा, आ, ये एक्चुअली आप वन अपॉन साइन भी लिख सकते हो, है ना, इसको आप ऐसा भी लिख सकते हो, one upon sine power four theta by two, ठीक है ना, one upon sine power four theta by two. अब आपको वैल्यूज मान लो दी रहेंगी, उस हिसाब से आप निकाल लेना कि मान लो 60 डिग्री पे इतने पार्टिकल हैं तो 30 डिग्री में कितने पार्टिकल होंगे, आप निकाल लोगे बेटा, है ना। एक बार यहाँ पे 60 रख दोगे तो 60 बाई टू कर लोगे। अच्छा 30 पे निकाल नहीं पाओगे, 30 बाई टू फिफ्टीन हो जाएगा। तो अगर ये क्वेश्चन आता है तो ऐसे वैल्यूज देंगे वो जिसका आप डिवाइडेड बाई टू करके भी आंसर निकाल पाओ। लाइक हो सकता है एक वैल्यू थीटा की 90 देते है ना, तो 90 बाई टू कितना हो जाएगा आपका, 90 बाई टू फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव निकाल लोगे आप, साइन 45 निकालोगे, पावर फोर कर दोगे, ठीक है। और दूसरा एंगल क्या दे सकते हैं, लेट से 120 दे देंगे, तो 120 बाई टू हो जाएगा 60, साइन 60, तो साइन 60 भी आप निकाल लोगे, साइन 60 की पावर फोर कर दोगे।
दोनों का रेशियो लोगे पता चल जाएगा कि अगर 60 में, सॉरी 120 में इतने पार्टिकल थे तो 90 में कितने होंगे। सिंपल, बट नीट में नहीं आता है, बट फिर भी थोड़ा सा आइडिया रहना चाहिए। चलो एनीवेज, अब बेटा अगली बात है इंपैक्ट पैरामीटर। इससे एक आध बार क्वेश्चन आया हुआ है, है ना। इंपैक्ट पैरामीटर ये क्या चीज है, इसका बेसिक समझ लो आप। देखो मान लो बेटा ये कोई न्यूक्लियस है, है ना, वही गोल्ड फॉइल वाला, और यहां से आपने अल्फा पार्टिकल को भेजा। अगर इसका सेंटर ये है, अल्फा पार्टिकल यहां पे है, तो ये जो आप लाइन देख रहे हैं ना बेटा, ये जो आप लाइन देख रहे हैं, line joining centre to centre, अगर अल्फा पार्टिकल इसी के अलोंग लॉन्च हुआ तो जो इंपैक्ट पैरामीटर है यानी कि बी, उसकी वैल्यू जीरो होती है। इंपैक्ट पैरामीटर को हम लोग क्या बोलते हैं बेटा, बी। ये बताता है कि इस सेंटर एक्सिस से कितना ऊपर या कितना नीचे अल्फा पार्टिकल को लॉन्च किया गया है, है ना। अब अगर उसी एक्सिस पे लॉन्च किया गया है तो जीरो हो जाएगा इंपैक्ट पैरामीटर, डन। तो जब इंपैक्ट पैरामीटर जीरो है, बिल्कुल नाक की सीधाई पे फेंका है बेटा, तो बताओ इस अल्फा पार्टिकल के साथ क्या होगा, ये जाएगा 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 और वापस आ जाएगा, है ना, यू टर्न मारेगा। सो 180 डिग्री से ये डेविएट हो रहा है, 180 डिग्री से ये डेविएट हो रहा है। तो ये आपको पता होना चाहिए, जब इंपैक्ट पैरामीटर बहुत छोटा होता है, मतलब एक्सिस के पास से लॉन्च किया जाता है, तो डेविएशन बहुत तगड़ा होता है। अब सोचो अगर मैं इंपैक्ट पैरामीटर को बहुत ज्यादा बढ़ा दूं, है ना, बी की वैल्यू बहुत लार्ज ले लूं, बहुत दूर से लॉन्च किया है, यहां से, ये एक्सिस है, यहां से लॉन्च किया है वी वेलोसिटी से, तो बेटा ये तो अनडेविएटेड चला जाएगा ना, ये थोड़ा ना डेविएट होगा, तो अनडेविएटेड चला जाएगा, इस न्यूक्लियस का ज्यादा इंपैक्ट वहां तक नहीं पड़ पाएगा, है ना। तो इसको हम बोलेंगे बी की वैल्यू बहुत लार्ज है तो थीटा की वैल्यू जीरो हो गई बेटा, है ना, थीटा की वैल्यू जीरो हो गई, कोई डेविएशन नहीं हुआ। तो बी अगर बड़ा रहेगा तो थीटा जीरो रहेगा, बी अगर बहुत छोटा है जीरो तो थीटा रहेगा मैक्सिमम यानी कि 180। बीच में इन बिटवीन कहीं ले लोगे, इन बिटवीन कहीं पे ले लोगे, यहाँ कहीं पे, तो हो सकता है थोड़ा सा ऐसे डेविएट होकर ऐसे चला जाए, है ना। तो ये एंगल आपका थीटा हो गया, एंगल ऑफ डेविएशन, ठीक है। तो बस ये पता होना चाहिए, छोटे बी पे यानी कि बहुत कम इंपैक्ट पैरामीटर पे 180 डिग्री, बहुत ज्यादा पे 0 डिग्री, ठीक है बेटा, डन। चलिए बहुत बढ़िया, अब आगे बढ़ते हैं, आइए। अब बेटा अगला टॉपिक है डिस्टेंस ऑफ क्लोजेस्ट अप्रोच। इसका मतलब क्या होता है समझना। हुआ क्या, मान लीजिए यहां पे कोई न्यूक्लियस रखा हुआ है, है ना, कोई न्यूक्लियस रखा हुआ है जिसको हम बोल लेते हैं ए एक्स जेड, ऐसा ये रिप्रेजेंटेशन है इसका, इस न्यूक्लियस का, ठीक। अब इस न्यूक्लियस में बेटा देखो तो नंबर ऑफ प्रोटॉन कितने हैं, ये आपको नंबर ऑफ प्रोटॉन बताता है, है ना। ये क्या बताता है भाई, नंबर ऑफ प्रोटॉन बताता है, प्रोटॉन्स लिख लो, है ना। तो Z नंबर ऑफ प्रोटॉन्स है।
तो अगर इस न्यूक्लियस का मैं चार्ज लिखूं, चार्ज को मैं लिख लेता हूं बेटा लेट्स से Q2 है ना, Q1 तो मैं अल्फा को लिखूंगा, Q2 charge of nucleus, तो कितना हो जाएगा बेटा, Z प्रोटॉन है, Z प्रोटॉन है, न्यूट्रॉन का तो कोई चार्ज होता नहीं है, और न्यूक्लियस है इसके अंदर इलेक्ट्रॉन है नहीं, इलेक्ट्रॉन तो बाहर होता है, तो हम खाली न्यूक्लियस की बात कर रहे हैं। तो Z प्रोटॉन है तो एक प्रोटॉन का चार्ज E, तो Z प्रोटॉन का चार्ज ZE है ना बेटा, ZE, तो ZE इतना चार्ज हुआ। अब हमने यहां कहीं से बहुत दूर से, है ना, एक अल्फा पार्टिकल को इसकी तरफ भेजा। अच्छा, अल्फा पार्टिकल का चार्ज कितना होगा भाई, Q1। अब अल्फा पार्टिकल है बेटा हीलियम न्यूक्लियस, हीलियम में दो प्रोटॉन होते हैं, है ना, दो प्रोटॉन और दो न्यूट्रॉन, दो प्रोटॉन है तो चार्ज हो जाएगा टू ई, है ना, टू ई। अच्छा, तो इसका चार्ज भी पॉजिटिव टू ई, इसका चार्ज भी पॉजिटिव जेड ई। जब ये दोनों एक दूसरे की तरफ लॉन्च किए गए, चलो न्यूक्लियस रेस्ट पे है, बहुत हैवी है मतलब इसके कंपैरिजन में, है ना, यहाँ पे रखा हुआ है, मान लो यहाँ पे रखा हुआ है, अल्फा को यहाँ से बस लॉन्च किया है तो क्या होगा देखना। अल्फा के पास शुरू में कुछ v वेलोसिटी है, अब ये बहुत दूर है, बहुत दूर है, तो इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी अभी जीरो है। बहुत दूर होने पे इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी आपने पढ़ा है ना, K Q N Q two by R, वो जीरो हो जाता है, बहुत दूर है। लेकिन जैसे जैसे ये पास आएगा, पास आएगा, पास आएगा, पास आएगा, है ना, ये भी पॉजिटिव, ये भी पॉजिटिव, रिपल्शन होगा बेटा, रिपल्शन होगा। तो न्यूक्लियस बोलेगा भाई मेरे पास मत आइयो, वापस लौट जा। तो किसी पॉइंट पे आके अल्फा वापस भी लौट जाएगा, वापस भी लौट जाएगा। जिस पॉइंट पे वापस लौट रहा होगा, जब वो यू टर्न मार रहा होगा, तो पता है वेलोसिटी कितनी होगी उसकी, जीरो होगी। होता है ना भाई ऐसा, जहां से पार्टिकल यू टर्न मारता है वहां पे वेलोसिटी जीरो हो जाती है। अब सुनना क्या हुआ, वो कितना नजदीक जा पाया न्यूक्लियस के, वो दूरी ये है बेटा, ये आर नॉट है डिस्टेंस ऑफ क्लोजेस्ट अप्रोच, कि पूरा तो नहीं जा पाएगा यहां तक, टच तो नहीं कर पाएगा उसको क्योंकि रिपल्शन बहुत तगड़ा है, है ना, टच करना पॉसिबल नहीं है। तो मिनिमम डिस्टेंस जहां तक वो पहुंच पाया, कितना क्लोज जा पाया, है ना, कितना क्लोज जा पाया, तो कितना क्लोज जा पाया, आर नॉट क्लोज जा पाया। अब देखो आर नॉट को निकालते कैसे हैं, निकालते ऐसे हैं कि आप दो सिचुएशन इमेजिन करो। पहला, जब अल्फा को आपने बहुत दूर से we velocity से फेंका था और न्यूक्लियस यहां पे रखा हुआ था, ठीक, तो इस केस में जो अल्फा की काइनेटिक एनर्जी थी वो थी half mass of alpha particle into V square, है ना बेटा। और जो इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी थी इन दोनों के बीच में वो थी बेटा जीरो, बिकॉज बहुत ज्यादा दूर थे वो, बहुत ज्यादा वो दूर थे, है ना बेटा। तो एक सिचुएशन अपनी ये वाली बनी, एक सिचुएशन अपनी ये वाली बनी।
अब देखो क्या हो रहा है ना, यहाँ पे कोई फ्रिक्शन एयर ड्रैग कुछ लग नहीं रहा, तो एनर्जी कंजर्वेशन रहेगा, कोई नॉन कंजर्वेटिव फोर्स नहीं है तो एनर्जी कंजर्वेशन होगा। तो अब हम दूसरी सिचुएशन लेंगे जब अल्फा यहाँ से चल के यहाँ पहुँच चुका है। अब जब वो यहाँ पहुँच चुका है ना अल्फा, तो उसकी वेलोसिटी हो गई है जीरो, है ना, और न्यूक्लियस के साथ उसकी दूरी, उसकी दूरी हो गई है बेटा आर नॉट, आर नॉट ही मेरे को निकालना है। तो वेलोसिटी हो गई बेटा जीरो। अब वेलोसिटी जीरो हो चुकी है तो इसका मतलब काइनेटिक एनर्जी जीरो, भाई यू टर्न मार रहा है ना तो वेलोसिटी जीरो है, काइनेटिक एनर्जी जीरो है। लेकिन अब आप कहेंगे कि अब इस सिस्टम का एक पोटेंशियल एनर्जी भी तो होगा, इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी, वो कितना होता है सर? बेटा वो होता है के क्यू वन, है ना, K Q one Q two divided by R naught, सही है, ये आर नॉट लिखा है, है ना, आर नॉट छोटा हो गया क्या थोड़ा, चलेगा ना, K Q one Q two by R naught. तो मैंने बोला यार जब उसको लॉन्च किया था तो इतनी एनर्जी थी टोटल, इन दोनों को जोड़ दो, और जब वो वहाँ पहुँच गया इस पॉइंट पे तो इतनी एनर्जी थी, तो एनर्जी तो कंजर्व्ड है, है ना। तो अगर मैं एनर्जी कंजर्वेशन लगाता हूँ मुझे आर नॉट की वैल्यू मिल जाएगी। बताओ इनिशियल एनर्जी कितनी थी भाई? सर इनिशियल एनर्जी थी one by two M V square. Final energy ये रही सर के क्यू वन यानी कि charge particle of alpha, charge of nucleus, ये वाला nucleus divided by R naught, है ना, डन। ये इक्वेशन है। अब आप इसको डायरेक्ट याद कर लो तो आपका समय बचेगा, है ना। हालाँकि यहाँ से आर नॉट का जो फॉर्मूला आएगा वो कितना आएगा भाई देखो तो, तो आर नॉट यानी कि डिस्टेंस ऑफ क्लोजेस्ट अप्रोच क्या आ रहा है देखो, ये आ रहा है अपना K Q one Q two multiplied by two divided by ये एम और वी स्क्वायर नीचे चले जाएँगे, है ना, एम और वी स्क्वायर नीचे चले जाएँगे, ठीक है। तो ये आर नॉट का कुछ इक्वेशन बनेगा। बाकी ये इक्वेशन इंपॉर्टेंट है, काइनेटिक एनर्जी बराबर इलेक्ट्रोस्टैटिक पोटेंशियल एनर्जी होता है, ठीक है। अब इस पे देखो एग्जाम में कैसे कैसे क्वेश्चंस पूछे गए हैं आपसे, है ना। ये देखो एक बार वो कहते हैं कि भाई अल्फा पार्टिकल है, मास एम है, उसको बॉम्बार्ड कर दिया वेलोसिटी v से एक न्यूक्लियस की तरफ, हैवी न्यूक्लियस की तरफ, तो distance of closest approach mass of alpha particle पे कैसे डिपेंड करेगा। तो अभी अभी आपने देखा भाई कि जो काइनेटिक एनर्जी होती है अल्फा पार्टिकल की हाफ एम वी स्क्वायर, ये किसके बराबर होता है, K Q one Q two divided by R naught के, है ना, K Q one Q two by R naught के। तो अगर मैं यहाँ से आर नॉट निकालता हूँ तो क्या मिला था मेरे को, टू उधर गया, two K Q one Q two and divided by M V square. तो बाकी सबको कांस्टेंट मानते हुए ये पता करना है कि आर नॉट और मास में कैसा रिलेशन है, तो साफ साफ दिख रहा है इनवर्स का रिलेशन है, तो वन बाई एम हो गया, है ना बेटा।
वन बाई एम हो गया। डन। तो इस टाइप के क्वेश्चंस अगर आएंगे तो आप कर लोगे ना, है ना। इंपैक्ट पैरामीटर का क्वेश्चन कर लोगे, किस एंगल पे कितने पार्टिकल्स हैं, 60 में इतने पार्टिकल्स हैं, मतलब सॉरी 120 में इतने पार्टिकल्स हैं, तो 90 में कितने पार्टिकल्स होंगे, कर लोगे ये सारा, राइट। चलिए अब बेटा आते हैं कि ये जो रदरफोर्ड साहब ने, है ना, हमें मॉडल दिया था, क्या उसमें कोई कमी थी क्या, कोई दिक्कत थी क्या? मैं बताता हूं क्या दिक्कत थी। देखो आप लिखो drawback of Rutherford model, drawbacks लिख लो, है ना, ऑफ रदरफोर्ड मॉडल, है ना, ऑफ एटम। देखो दो ड्रॉबैक्स थे मेनली, क्या क्या सुनना, ठीक है। पहला, पहला ये था कि जब मैक्सवेल वगैरह ने इलेक्ट्रोमैग्नेटिक थ्योरी दी, है ना, ईएम वेव थ्योरी वगैरह दिया, तो उन्होंने बताया कि कोई भी एक्सेलरेटिंग चार्ज हमेशा ईएम वेव जनरेट करता है। होता है ऐसा, है ना, accelerating charge generates EM wave, energy बाहर निकलता है, ईएम वेव बाहर निकलता है। इनफैक्ट जो लाइट है वो कैसे बनी है, एक्सेलरेटिंग चार्ज से ही वो तो लाइट निकलती है, है ना बेटा। तो उन्होंने बोला कि कोई भी एक्सेलरेटिंग चार्ज, अगर चार्ज जो है, है ना, वो एक्सेलरेट कर रहा है, उसका कुछ एक्सेलरेशन है, तो it will emit some radiation, जिसको आप ईएम वेव बोलते हैं, है ना। तो भाई लोगों ने इनसे पूछा रदरफोर्ड साहब से कि देखो आप कह रहे हो कि बीच में न्यूक्लियस है और यहाँ पे इलेक्ट्रॉन है और इलेक्ट्रॉन जो है वो गोल गोल घूम रहा है, सर्कल कर रहा है। तो भाई अगर कोई भी चीज सर्कल करती है तो उसका एक सेंट्रीपीटल एक्सेलरेशन होता है अंदर की तरफ, है ना। तो इलेक्ट्रॉन की वेलोसिटी इधर, तो सेंट्रीपीटल एक्सेलरेशन इधर, है ना, सेंट्रीपीटल एक्सेलरेशन इधर वेलोसिटी। तो बोला गया यार अगर इलेक्ट्रॉन ऐसे गोल गोल घूम रहा है तो उसका एक्सेलरेशन है कुछ सेंट्रीपीटल, और अगर उसका एक्सेलरेशन है, चार्ज जो है उसका एक एक्सेलरेशन है, तो ये एमिट करेगा क्या, रेडिएशन एमिट करेगा, यानी कि इससे रेडिएशंस बाहर निकलेंगे। तो रेडिएशंस जब बाहर निकलेंगे तो इलेक्ट्रॉन से जब रेडिएशन बाहर निकल रहे होंगे तो इलेक्ट्रॉन की एनर्जी क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी। भाई इलेक्ट्रॉन एमिट भी कर रहा है बेचारा, एनर्जी बाहर एमिट कर रहा है, लाइट निकाल रहा है, ईएम वेव निकाल रहा है, उसकी एनर्जी कम हो जानी चाहिए। तो अगर उसकी एनर्जी कम होगी तो धीरे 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 करके उसको न्यूक्लियस पे ऐसे स्पाइरल करके टकरा जाना चाहिए, जबकि ऐसा होता नहीं है। रदरफोर्ड ने बोला कि भाई इलेक्ट्रॉन अपने ऑर्बिट पे घूम रहा है, तो लोगों ने पूछा कैसे? भाई अगर ईएम वेव थ्योरी सही है तो एक्सेलरेटिंग चार्ज एमिट करेगा रेडिएशन, ईएम वेव निकालेगा, और अगर ईएम वेव निकालेगा उसकी खुद की एनर्जी कम होती जाएगी, तो स्पाइरल करके न्यूक्लियस में टकरा जाना चाहिए, बट ऐसा तो नहीं हुआ। तो ये नहीं समझा पाए कि ऐसा क्यों नहीं हुआ। बाद में बोर ने, डी ब्रॉगली ने समझाया, बोर ने तो भी समझाया नहीं था, उन्होंने भी, है ना, पोस्टुलेट दे दिया था कि ऐसा नहीं होता है, स्पाइरल नहीं करता है। एनीवेज ये पहला ड्रॉबैक था, ठीक है।
दूसरा ड्रॉबैक था बेटा, देखो दूसरा ड्रॉबैक क्या था, ऐसा कहा गया था रदरफोर्ड मॉडल में कि इलेक्ट्रॉन ना कोई भी पोजीशन ले सकता है। कहने का मतलब यहां है ना अभी, यहां घूम रहा है ना अभी, तो यहां भी घूम सकता है, उसके जस्ट नीचे वाले सर्कल में, उसके जस्ट नीचे भी घूम सकता है। मतलब ऐसा कोई लिमिटेशन नहीं है, इलेक्ट्रॉन यहां भी पाया जा सकता है, यहां भी, यहां भी, यहां भी, हर जगह, हर जगह एक सर्कल आप बना सकते हो, बहुत सारे सर्कल्स आप बना सकते हो, ठीक है। अब ऐसा बोला गया कि भाई जब इलेक्ट्रॉन ऊपर से नीचे आएगा, मान लो जब इलेक्ट्रॉन ऊपर से नीचे आएगा, ऊपर से नीचे का क्या मतलब है सर? देखो बड़े ऑर्बिट से मान लो छोटे ऑर्बिट पे आएगा वो, है ना, बड़े से छोटे पे आएगा, तो उसकी एनर्जी नीचे आने से घट जाएगी, तो बेसिकली वो एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन एमिट करेगा, एमिट करेगा। भाई ऊपर से नीचे आएगा तो एनर्जी घटेगी, एमिट करेगा एनर्जी। तो जो उसने एमिट किया उसको अगर एक स्क्रीन पे लिया जाए, एमिटेड रेडिएशन को एक स्क्रीन पे लिया जाए, तो according to Rutherford continuous spectrum बनना चाहिए था। क्यों कंटिन्यूअस? क्योंकि अगर वो कहीं भी हो सकता है, यहां से यहां भी आ सकता है, यहां से यहां, यहां से यहां, यहां से यहां, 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 हर जगह, तो हर वेवलेंथ की लाइट निकालना चाहिए उसको, हर वेवलेंथ की लाइट, है ना, क्योंकि कोई ऐसा रेस्ट्रिक्शन नहीं है ना अकॉर्डिंग टू दिस मॉडल कि यहां से यहीं आएगा फिर यहां से यहीं आएगा, पर्टिकुलर वेवलेंथ नहीं निकालेगा। अकॉर्डिंग टू रदरफोर्ड उसको कंटिन्यूअस वेवलेंथ निकालनी चाहिए, यहां से यहां आया तो एक पर्टिकुलर वेवलेंथ, फिर यहां से यहां आया तो पर्टिकुलर वेवलेंथ। लेकिन जब रियलिटी में देखा गया ना तो कंटिन्यूअस स्पेक्ट्रम नहीं मिला, बल्कि कुछ ही वेवलेंथ्स मिले, कुछ ही वेवलेंथ्स मिले थे, ठीक है ना। एक वेवलेंथ मिला, दूसरा नहीं मिला, फिर एक मिला, तीसरा नहीं मिला, फिर एक मिला, ऐसा। तो ऐसे डिस्क्रीट वेवलेंथ मिला था, डिस्क्रीट स्पेक्ट्रम मिला था। तो रदरफोर्ड इस चीज को नहीं समझा पाए कि कंटिन्यूअस क्यों नहीं मिलता है। तो मैं आपको ये बात थोड़ा सा ना एक एनिमेशन के थ्रू समझाता हूं, आपको बड़ा मजा आएगा, ठीक है। Just give me a moment. ये कंटिन्यूअस क्यों नहीं मिला, डिस्क्रीट क्यों मिला, है ना बेटा, इसको थोड़ा सा समझो आप, है ना। ये तो बस दो मिनट लेगा ये लोड होने में, राइट। इसका बस आप दो मिनट वेट करना, ये भी लोड हो जाएगा। मैं अभी आया, ठीक है, ये जब तक लोड हो रहा है मैं आ जाऊंगा।
हाँ जी बेटा, देखो, सो, मैं आपको अभी सिखाता हूं कि क्या हो रहा है यहाँ पे, है ना। आई टेल यू कि actually what is happening here. देखो हमने क्या किया, प्रेडिक्शन ऑन किया और इस पे आ गए। ये देखो, पहला ड्रॉबैक जो था ना रदरफोर्ड का, जो नहीं समझा पाए थे, वो ये था कि इलेक्ट्रॉन को स्पाइरल कर जाना चाहिए न्यूक्लियस पे ऐसे। ये देखो, है ना, ऐसे स्पाइरल करना चाहिए। ये तो बोला हमने कि भाई धीरे धीरे उसका रेडियस कम होगा क्योंकि वो तो ईएम वेव बाहर निकाल रहा है, और फिर स्पाइरल करके यहाँ टकरा जाना चाहिए उसको, राइट। ये देखो ऐसा, जबकि ऐसा होता नहीं है, एक्चुअली वो इलेक्ट्रॉन अपने ऑर्बिट पे घूमता रहता है। तो पहला ड्रॉबैक आपको क्लियर है, है ना, क्या नहीं समझा पाए थे वो। अब दूसरी चीज बताता हूं, देखो दूसरा ड्रॉबैक क्या था वो बताता हूं। जब बोर ने मॉडल को समझाया तो उन्होंने बोला कि देखो भाई इलेक्ट्रॉन ना अपनी जगह पे घूम रहा है, ठीक है। देखो थोड़ा सा मैं आपको इसको जूम करके दिखाता हूं ना, ये देखो, हाँ अब ठीक है ना। चलो देखो, उन्होंने बोला कि भाई जो इलेक्ट्रॉन है ना अपनी जगह पे घूम रहा होता है, ठीक है, वो कोई भी ऐसे स्पाइरल स्पाइरल नहीं करता। बोर के पोस्टुलेट में ऐसा बोल दिया उन्होंने, और ऐसा ही होता है। बाद में पता चला कि क्यों होता है, बताऊंगा आपको क्यों नहीं स्पाइरल कर रहा है, ईएम वेव वाली थ्योरी कहाँ चली गई, I tell you. But उन्होंने एक चीज और बोली कि अगर आप नीचे से लाइट गिराओ, यहां से ऐसे लाइट, ये फोटॉन्स आ रहे हैं, तो कई बार इलेक्ट्रॉन सूटेबल फोटॉन को खा के ऊपर भी चला जाता है। देख रहे हो, ऊपर चला गया।
एक सुटेबल फोटोन को उसने खा लिया, सुटेबल वेवलेंथ का एक फोटोन वो खा लेता है। बेसिकली ये पहला ऑर्बिट है, ये दूसरा है, ये तीसरा है, ये चौथा है। तो देखो पहले से सीधा चौथे पे चला गया। तो जितना भी एनर्जी गैप था ना वन से फोर तक का, वन से फोर तक का, मान लो, ऐसे कह रहा हूं, मान लो वो 20 इलेक्ट्रॉन वोल्ट था। कितना होता है अभी हम देखेंगे। मान लो 20 इलेक्ट्रॉन वोल्ट का एनर्जी गैप था इस ऑर्बिट और इस ऑर्बिट के बीच में। तो वो ऐसा फोटोन ढूंढेगा जिसके पास 20 इलेक्ट्रॉन वोल्ट हो। उस फोटोन को खा के, मतलब उसकी एनर्जी लेके इलेक्ट्रॉन ऊपर जंप कर जाता है। इसको बोलते हैं एब्जॉर्प्शन। इसको क्या बोलते हैं बेटा? एब्जॉर्प्शन हो गया, ठीक है। अच्छा, एब्जॉर्प्शन हुआ। अब एक और चीज है जिसको हम कहते हैं, कहाँ गया वाइट लाइट, हाँ स्पेक्ट्रोमीटर ना ये, हाँ अच्छा ये दिख नहीं रहा ना आपको, थोड़ा सा जूम आउट करना पड़ेगा मुझे, या फिर नीचे कर देता हूँ, हाँ ऐसे दिख जाएगा। हाँ अब देखो ये स्पेक्ट्रोमीटर क्या है मैं आपको दिखाता हूँ, ठीक है। अब क्या हुआ, मैंने देखा कि भाई इलेक्ट्रॉन ऊपर जा चुका है, एनर्जी उसने खाई है ना, फोटोन की एनर्जी ले ली और ऊपर चला गया। इसको बोलते हैं बेटा एब्जॉर्प्शन ऑफ फोटोन, कि उसने एब्जॉर्ब कर लिया फोटोन को और ऊपर वाले ऑर्बिट में चला गया। अब जब वो ऊपर चला गया ना, तो यहां पे वो स्टेबल नहीं है बेचारा, सिर्फ टेन की पावर माइनस एट सेकेंड तक ही स्टेबल है। उसके बाद उसको नीचे भी आना है। अभी देखना मैं एनिमेशन को ऑन करता हूं, ये नीचे भी आएगा, आप ध्यान से देखना है ना, नीचे आ रहा है कि नहीं देखना, यहाँ पे है, यहाँ पे है, ये देखो नीचे आया। और जब वो नीचे आया तो उसने ये वाला फोटोन निकाला, अगर आपने ध्यान दिया होगा, उसने एक फोटोन एमिट किया, एमिट करके वापस वन पे आ गया। जरूरी नहीं है कि वन पे ही आए, टू पे भी आ सकता था, कहीं भी आ सकता, बस नीचे आना है उसको। तो देखो हुआ क्या, जब वो वन पे था उसने एक फोटोन खाया है ना, एनर्जी एब्जॉर्ब करी, ऊपर चला गया, फोर पे चला गया, फोर पे, फाइव पे, जहां भी जाए, इस केस में फोर पे गया था। फोर पे जाने के बाद अब वो फोर पे ज्यादा देर स्टेबल नहीं है, थोड़ी देर रुका, फिर नीचे आया, कहां, वन पे फिर से आ गया। तो जब वो जा रहा था ऊपर तो उसने फोटोन खाया, उसने फोटोन क्या किया बेटा, खा लिया। और जब वो नीचे आ रहा था तो उसने फोटोन एमिट कर दिया। अब इस चीज को आप पहले समझो, तभी आपको समझ में आएगा कि भाई बोर का, सॉरी रदरफोर्ड का you know problem क्या था, प्रॉब्लम यानी कि लिमिटेशन क्या था, है ना। तो बेटा दो टाइप की चीजें यहां पे हो रही हैं। क्या क्या हो रही है भाई? एक तो हो रहा है आपका एब्जॉर्प्शन, एक हो रहा है बेटा आपका एब्जॉर्प्शन और एक हो रहा है एमिशन। किसका एब्जॉर्प्शन? एब्जॉर्प्शन ऑफ फोटोन, है ना। एमिशन किसका? अगेन एमिशन ऑफ फोटोन। ये कब होता है? एब्जॉर्प्शन ऑफ फोटोन कब होता है? कब जो इलेक्ट्रॉन है वो फोटोन को एब्जॉर्ब कर लेता है? When electron moves from lower orbit to higher orbit, है ना भाई। वो लोअर, लोअर ऑर्बिट पे है, लोअर ऑर्बिट पे, उसको ऊपर जाना है तो एब्जॉर्प्शन कर लेगा, फोटोन को खा लेगा, ऊपर चला जाएगा एनर्जी लेके। लेकिन एमिशन कब होता है? एमिशन ऑफ फोटोन कब होता है बेटा? When it moves from higher orbit to lower orbit, ऊपर से नीचे आएगा तो एमिट करेगा। हमने क्या किया, जब वो एमिट कर रहा था, जब वो एमिट कर रहा था तो उस हर एक फोटोन को हमने नोट करना शुरू किया कि यार वो जो एमिट हुआ है ना फोटोन, उसका वेवलेंथ कितना है, उसको एक स्पेक्ट्रम में बनाएँगे। देखो तो देखो अभी इसको प्ले करता हूं मैं, थोड़ा फास्ट प्ले करता हूं, है ना। जब जब एक फोटोन एमिट होगा, जब जब एक फोटोन एमिट होगा इस प्रोसेस में कि इलेक्ट्रॉन भी नीचे ऊपर चला गया, ऊपर से नीचे आया, जब जब वो एमिट कर रहा है ना, उस फोटोन को हम लोग यहाँ पे नोट करते जा रहे हैं। क्या करते जा रहे हैं भाई? नोट करते जा रहे हैं कि अच्छा इस वेवलेंथ का आया, इस वेवलेंथ का आया। देखो ये पूरा स्पेक्ट्रम है बेटा। अल्ट्रावायलेट मिला तो यहाँ पे पॉइंट नोट करेंगे कि अच्छा एक मिला था, है ना। फिर हम बोलेंगे अच्छा दूसरा मिला तो यहाँ पे ग्रीन मिला तो यहाँ पे रेड मिला, देखो यहाँ पे रेड, तो रेड में नोट हो रहा है कि रेड भी मिला है हमने को, है ना। तो आप देखोगे कि ऐसा नहीं है कि सारे वेवलेंथ के फोटोन मिल रहे हैं, कंटिन्यूअस स्पेक्ट्रम नहीं मिल रहा है। आप देखो डिस्क्रीट मिल रहा है, यहाँ ये फोटोन मिला, उसके बगल वाला नहीं भी मिला है, गैप है बीच में, इस, इस, इस वेवलेंथ का कोई फोटोन नहीं आया है। फिर यहाँ पे मिला, यहाँ पे मिला, यहाँ पे मिला, फिर देखो यहाँ पे मिला, वो सारा नोट हो रहा है ना। ये एक्सपेरिमेंट चल रहा है बहुत तेजी से, मैंने इसको फास्ट पेस कर दिया है, है ना। इस एक्सपेरिमेंट को आप अगर एक आध मिनट चलने दो तो आपको क्लियर पिक्चर समझ में आएगी कि देखो यहाँ इस वेवलेंथ के फोटॉन्स मिल रहे हैं, अल्ट्रावायलेट से थोड़ा नीचे वाले, है ना, कुछ विजिबल में भी मिल रहे हैं, है ना, और कुछ इंफ्रारेड में मिल रहे हैं, कुछ इंफ्रारेड में मिल रहे हैं। तो आगे जाके आप पढ़ोगे Lyman series, Balmer series, Paschen series, Pfund series, है ना। तो लाइमन जो होता है वो अल्ट्रावायलेट में होता है, तो ये जो आपको दिख रहा है ना ये अल्ट्रावायलेट वाला है। बामर जो है बेटा वो विजिबल में होता है, तो ये बामर सीरीज के आपको फोटॉन्स दिखाई दे रहे हैं। उसके बाद वाले तीनों जो होते हैं बेटा, है ना, पाश्चन, फंड और ब्रैकेट, ये सारा इंफ्रारेड होता है, तो ये सब आपको इंफ्रारेड में दिख रहा है।
ठीक है, तो इस तरीके से इससे मैं ये समझाना चाह रहा था कि रदरफोर्ड को ऐसा लगता था कि सारे वेवलेंथ के फोटॉन मिलेंगे, क्योंकि इलेक्ट्रॉन हर जगह एग्जिस्ट करता है। हर जगह एग्जिस्ट करता है मतलब यहाँ भी हो सकता है, यहाँ भी हो सकता है, यहाँ भी हो सकता है, यहाँ भी, यहाँ भी, हम हर जगह। तो उनको ऐसा लगा कि कंटिन्यूअस स्पेक्ट्रम मिलेगा एमिशन होने पे, लेकिन रियलिटी क्या थी? बोर ने बताया इलेक्ट्रॉन हर जगह एग्जिस्ट नहीं कर सकता, इसके स्पेसिफिक ऑर्बिट होते हैं। एक ऑर्बिट अगर ये है तो दूसरा ऑर्बिट ये है, इनके बीच में नहीं रह सकता वो कहीं भी, है ना। इसलिए जब वो इस ऑर्बिट से इस ऑर्बिट में जाएगा या यहाँ से यहाँ आएगा तो एक स्पेसिफिक फोटॉन ही निकालेगा। वो स्पेसिफिक फोटॉन आपको डिस्क्रीट पैटर्न दे सकता है, कंटिन्यूअस नहीं दे सकता, है ना, क्योंकि उसका वेवलेंथ फिक्स्ड है कि भाई इस ऑर्बिट से इस ऑर्बिट पे आने पे इतना वेवलेंथ निकलता है, तो वो वेवलेंथ फिक्स्ड है बेटा, इसलिए आपको यहाँ पे दिख रहा है मान लो वो, है ना। तो बोर को लगा, मतलब सॉरी रदरफोर्ड को लगा कि कंटिन्यूअस स्पेक्ट्रम होगा, एक्सपेरिमेंट किया गया, कंटिन्यूअस नहीं मिला, ऐसे डिस्क्रीट मिला, कोई वेवलेंथ मिलता है कोई नहीं मिलता। तो उनसे सवाल पूछा गया, बताओ भाई कंटिन्यूअस क्यों नहीं मिल रहा? तो उनके पास जवाब नहीं था। तो these are the two drawbacks. पहला ड्रॉबैक ये है बेटा, है ना, कि भाई क्यों नहीं इलेक्ट्रॉन कोलाइड हो गया जाके, नहीं बता पाए। दूसरा ड्रॉबैक ये है, दूसरा ड्रॉबैक ये है कि ही कुड नॉट एक्सप्लेन, है ना, एमिशन स्पेक्ट्रम। उसको एमिशन स्पेक्ट्रम बोलते हैं, कि क्यों आखिर एमिशन स्पेक्ट्रम कंटिन्यूअस नहीं मिला, डिस्क्रीट क्यों मिला। अब ये सारे ड्रॉबैक्स हटाए किसने भैया? बोर ने, है ना। आओ बोर मॉडल पढ़ते हैं। सबसे पहले बेटा बोर मॉडल जो है वो हाइड्रोजन और हाइड्रोजन लाइक एटम्स के लिए ही वैलिड है। हाइड्रोजन लाइक एटम का क्या मतलब होता है सर? ऐसे एटम्स जिनके पास सिंगल इलेक्ट्रॉन हो, है ना, सिंगल इलेक्ट्रॉन हो, एक ही इलेक्ट्रॉन हो। अब जैसे आप समझते हैं बेटा कि कोई भी एटम अगर न्यूट्रल है, अब हाइड्रोजन में आप कह रहे हो कि भाई प्रोटॉन का नंबर इसका वन है, है ना, एटॉमिक नंबर वन है, तो एक प्रोटॉन है, तो अगर एक प्रोटॉन है तो साथ साथ में एक इलेक्ट्रॉन भी होना चाहिए, तभी बेचारा न्यूट्रल रहेगा। तो generally atoms are neutral, neutral तभी रहेगा ना जब जितने प्रोटॉन है उतने इलेक्ट्रॉन हो, एक पॉजिटिव चार्ज एक नेगेटिव चार्ज है, ठीक है। अब हाइड्रोजन के बाद आता है बेटा हीलियम, जिसका एटॉमिक नंबर है टू, तो इसके पास हो गया दो प्रोटॉन, दो प्रोटॉन, तो दो प्रोटॉन है तो दो इलेक्ट्रॉन भी होगा, तभी तो न्यूट्रल रहेगा। अब आप बोलेंगे सर हीलियम में तो दो इलेक्ट्रॉन है, क्या इसमें बोर मॉडल एप्लीकेबल नहीं है? तो एक्चुअली इसमें नहीं है, लेकिन अगर इसको एक बार आयनाइज कर दिया जाए, आयनाइज मतलब, आयनाइज का मतलब होता है आपने एक इलेक्ट्रॉन हटाया, एक बार आयनाइज किया ना तो एक इलेक्ट्रॉन हटा दिया, तो अगर इसको मैं एक बार आयनाइज कर दूं तो ये हीलियम प्लस लिखा जाएगा। आयनाइज का मतलब एक इलेक्ट्रॉन मैंने रिमूव कर लिया तो अब एक ही इलेक्ट्रॉन बचा है। अब इसमें आप बोर मॉडल लगा सकते हैं। हाइड्रोजन, हीलियम के बाद आता है बेटा लिथियम, लिथियम में तीन प्रोटॉन, तीन प्रोटॉन तो तीन इलेक्ट्रॉन। अब आप बताओ कितनी बार इसको आपको आयनाइज करना पड़ेगा ताकि एक ही इलेक्ट्रॉन बचे? दो बार आयनाइज करना पड़ेगा।
डबल आयनाइज्ड है ना, डबली आयनाइज्ड लिथियम। देखो डबल आयनाइजेशन मतलब दो इलेक्ट्रॉन मैंने निकाल लिया, एक एक करके दो मैंने निकाल लिया, बचा कितना, अब एक ही बच गया। तो लिथियम प्लस प्लस लिखते हैं, डबल आयनाइज, इसमें एक ही इलेक्ट्रॉन होगा, दो बार आयनाइज कर दिया। तो इस हिसाब से हाइड्रोजन में तो लग ही रहा है, हीलियम प्लस में भी लगा सकते हो, लिथियम टू प्लस है ना, डबल प्लस, डबल ही आयनाइज्ड, बेरिलियम को तीन बार आयनाइज कर दो, बोरॉन को चार बार आयनाइज कर दो, है ना, तो इन सब में आप लगा सकते हो। This model remove difficulties in Rutherford model by applying Planck's quantum theory. देखो इन्होंने क्या क्या बोला है ना, इन्होंने बोला कि भाई इलेक्ट्रॉन जो होता है ना वो सर्टेन सर्कुलर स्टेबल ऑर्बिट में रिवॉल्व करता है, and when electrons move in this orbits they do not emit radiation. तो रदरफोर्ड नहीं बोल पाए थे इस चीज को कॉन्फिडेंस से कि नहीं नहीं इलेक्ट्रॉन अपने ऑर्बिट पे ही घूमेगा, वो खुद भी कंफ्यूज हो गए थे। बट बोर ने बहुत क्लैरिटी से इस बात को बोला कि नहीं भाई वो रेडिएशन एमिट नहीं करता है, अपने ऑर्बिट में घूमता रहता है। तो ये लोगों ने बोला ठीक है भाई चलो मान लेते हैं। बाद में डी ब्रॉगली ने इसको प्रूव किया था कि एक्चुअली ये इलेक्ट्रॉन जो है ना स्टैंडिंग वेव बनाता है, और स्टैंडिंग वेव आपने वेव चैप्टर में पढ़ा होगा कि it does not emit any energy, ठीक है। तो चलो बात की बात है, उसको बाद में देखेंगे। अब इसमें एक चीज और बताई गई कि जब वो इलेक्ट्रॉन ऊपर वाली ऑर्बिट से नीचे आएगा तो एमिट करेगा फोटॉन को, और नीचे से ऊपर जाएगा तो एब्जॉर्ब करेगा फोटॉन को, ठीक है ना, ये भी बात इसमें बोली गई थी। हमें इसका सबसे पहले तो ना बेटा बेसिक समझना है कि इसके पीछे की मैथमेटिक्स क्या है। तो आइए इसके पीछे थोड़ी सी मैथमेटिक्स जो है उसको समझ लेते हैं। देखिए बेटा, ये आपका न्यूक्लियस हो गया, इसके पास मान लो Z number of proton है तो Z E इसका चार्ज है, ठीक। इसके अराउंड बेटा अपना इलेक्ट्रॉन जो है वो बढ़िया से रिवॉल्व कर रहा है गोल गोल, ठीक है। इसका चार्ज है आपका ई के बराबर। अब क्या हुआ, इनके बीच में इलेक्ट्रोस्टैटिक अट्रैक्शन होगा बेटा, क्योंकि एक पॉजिटिव एक नेगेटिव है, है ना, एक पॉजिटिव चार्ज है, यहाँ प्रोटॉन है, यहाँ इलेक्ट्रॉन है, Z proton, यहाँ पे अकेला इलेक्ट्रॉन है। तो इलेक्ट्रोस्टैटिक अट्रैक्शन कितना होगा, इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स होता है बेटा K Q1 Q2, Q1 कितना है E, मतलब नेगेटिव है बट आप खाली साइन ले लो, कूलॉम्ब्स लॉ स्केलर फॉर्म में खाली साइन ले लो, मतलब खाली मैग्नीट्यूड ले लो। तो E और ZE को जैसे आप मल्टीप्लाई करोगे Q1 Q2 हो जाएगा ZE square divided by, मान लेते हैं ऑर्बिट का रेडियस है R, है ना, इस ऑर्बिट का रेडियस है R जहां इलेक्ट्रॉन रिवॉल्व कर रहा है, तो नीचे आएगा R का स्क्वायर। ये है इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, है ना, ठीक। इसको हटा रहा हूं मैं। अब आप जानते हैं सर्कुलर मोशन में इस इलेक्ट्रॉन के फ्रेम से अगर देखा जाए तो एक फोर्स तो अंदर लग गया, अब एक फोर्स बाहर भी लगता है जिसको हम कहते हैं M V square by R, यानी कि सेंट्रीफ्यूगल फोर्स सर्कुलर मोशन पे, है ना। तो इसको इक्वेट कर देंगे सेंट्रीफ्यूगल फोर्स के साथ, M V square by R के साथ, ठीक है। तो बेटा एक इक्वेशन तो अपना ये बन गया। दूसरा इक्वेशन बोर के पोस्टुलेट से आता है। बोर ने डिफाइन किया कि ये जो ऑर्बिट है इसको कैसे डिफाइन किया, बोला कि इसका एंगुलर मोमेंटम क्वांटाइज्ड होता है। एंगुलर मोमेंटम यानी कि एम वी आर, पढ़ा ना रोटेशन मोशन में, M V R, mass into velocity into distance, M V R is angular momentum. ये क्वांटाइज्ड है मतलब N H divided by two pi के बराबर है, where H is the Planck's constant. Last class में बताया था इसका वैल्यू six point six into ten power minus thirty four, ठीक है, एन एच ओवर टू पाई। अब बेटा कितने इक्वेशन अपने पास, दो। अगर इनको सॉल्व किया जाए कि भाई मान लो आर का एक इक्वेशन यहां से बना के आर को वहां पुट कर दें, थोड़ी सी मेहनत अगर करी जाए तो बेटा इससे आप दो चीजें निकाल सकते हैं। पहला आप आर का फॉर्मूला निकाल सकते हैं, दूसरा आप वी का फॉर्मूला निकाल सकते हैं, क्योंकि यही दो यहां पे अननोन्स हैं। देख लो ना, आर एक अननोन है, वी एक अननोन है। एन क्या है, एन प्रिंसिपल क्वांटम नंबर, ये बताता है कौन सा ऑर्बिट है। पहला ऑर्बिट है तो एन बराबर वन, दूसरा ऑर्बिट है तो एन बराबर टू, तीसरा ऑर्बिट है तो एन बराबर थ्री, ऐसे, ठीक है। तो जब ये किया गया, इसको इधर उधर पलट पलट के रखा गया और सॉल्व किया गया, तो बेटा आर का फॉर्मूला आया एन स्क्वायर बाई जेड, है ना, H square four pi square M K E square. आप बोलेंगे सर ये कैसे याद रहेगा, हैं, इतना लंबा चौड़ा फॉर्मूला आपको कैसे याद हो गया sir? N square by Z तो आपको याद करना ही है, इसको तो करना ही है। इसके लिए ट्रिक है एक छोटा सा, न्यूमोनिक है कह लो। हरिहरन, एच स्क्वायर मतलब हरिहरन, बेटा, बेटा यानी कि बटा, ये देखो बटा डिवाइडेड बाई, है ना। तो हरिहरन बेटा चार पाई दो ले आना, फोर पाई स्क्वायर, चार पाई दो ले आना, और फिर मकई दो ले आना। बेसिकली हरिहरन के पिताजी उससे कह रहे हैं कि बेटा हमारे कुछ दोस्त आए हुए हैं घर पे, दो चारपाई ले आओ और मकई, भुट्टा होता है ना, खाते हो ना, कॉर्न, दो मकई ले आओ। तो उसको कैसे बोला उन्होंने, हरिहरन एच स्क्वायर बेटा चार पाई दो मकई दो, है ना, उनका मकई खाने का मन कर रहा है। तो ऐसे एक ट्रिक बना के, निमोनिक बना के आप इसको याद कर सकते हो। अच्छा, ये मैंने निमोनिक से आपको याद करवा दिया, तो रेडियस का फॉर्मूला आपको याद हो गया। अभी वेलोसिटी पे आते हैं, बट एक चीज और, अगर एन स्क्वायर बाई जेड को अलग रखा जाए, क्योंकि देखो यार ऑर्बिट कोई सा भी पूछ सकता है, वो वो बोलेगा भाई पहले ऑर्बिट का रेडियस बताओ तो तुम एन बराबर वन रखोगे, दूसरे ऑर्बिट का रेडियस बताओ तो एन बराबर टू रखोगे, तीसरे का तो एन बराबर थ्री रखोगे। तो एन की वैल्यू यहाँ पे कुछ नहीं डालना चाहिए, इसको ऐसे ही छोड़ दो। जेड भी वैसे ही छोड़ दो, क्योंकि हो सकता है हाइड्रोजन की बात करें तो जेड बराबर वन होगा एटॉमिक नंबर।
हीलियम प्लस की बात करें तो Z बराबर टू लेना पड़ेगा, लिथियम टू प्लस की बात करें तो एन बराबर Z बराबर थ्री लेना पड़ेगा। तो एन और Z को मत छेड़ो, लेकिन अगर इसकी बात की जाए यहाँ पे सारी चीजों की, तो एच उसका एक कांस्टेंट वैल्यू है सिक्स पॉइंट सिक्स टेन के पावर माइनस थर्टी फोर। एम यानी कि मास ऑफ इलेक्ट्रॉन पता है आपको नाइन पॉइंट वन टेन के पावर माइनस थर्टी वन के जी। के इलेक्ट्रोस्टैटिक कांस्टेंट क्या था, नाइन इंटू टेन की power nine. E charge of electron one point six ten की पावर माइनस नाइनटीन। ये सारा फिक्स्ड है, तो हर बार इतना बोझा लेके चलने से अच्छा है कि इसको कैलकुलेट कर लिया जाए। इसको जब कैलकुलेट किया गया तो इसका आंसर आया 0.529 एंगस्ट्रॉम। अब ये आपका रेडियस का फॉर्मूला है। बच्चा बोलता है सर इसी को याद कर लेता हूं, आसान है, N square by Z zero point five two nine angstrom, खत्म हो गया सर। इतना क्यों हरिहरन बेटा ये सब क्यों करना है। कल को बेटा एक क्वेश्चन आ सकता है कि जो रेडियस ऑफ ऑर्बिट होता है और मास ऑफ इलेक्ट्रॉन, उनके बीच में क्या रिलेशन है। तो R proportional to M, proportional to one by M, है ना, R proportional to M square, या फिर R proportional to one by M square. तो अगर तुम सिर्फ ये याद करके जाओगे पॉइंट फाइव टू नाइन, तुम्हें पता ही नहीं कि इसके अंदर क्या था फॉर्मूले में, तो तुम ये वाला क्वेश्चन आंसर नहीं कर पाओगे। लेकिन अगर तुम्हें ये याद है एन स्क्वायर बाई जेड, हरिहरन बेटा चार पाई दो ले आना, मकई दो ले आना, तुम तुरंत बोलोगे sir R inversely proportional to M होता है। ये देखो सही है ना, ये आंसर कर दिया आपने। और ये क्वेश्चंस आते हैं बेटा, इसलिए कराया गया है, ठीक। चलो आगे बढ़ते हैं, आ जाओ। <clears throat> सो देखो आर का फॉर्मूला आया एन स्क्वायर अपॉन जेड, है ना, हरिहरन बेटा चार पाई दो ले आना, मकई दो ले आना, ठीक। अभी मैंने एक और इक्वेशन लिखा था ना कि भाई एम वी आर बराबर क्या होता है, N H upon two pi होता है, ये भी आपने सीखा था, पढ़ा था, ठीक है। अब मैं कह रहा हूं अगर मेरे को वी निकालना है तो वी कैसे निकालूंगा, वी ऐसे निकालूंगा, N H upon two pi, M और आर को यहां भेज दो बेटा, एम और आर को आप यहां भेज दो बेटा। अब आर का तो इक्वेशन है ना अपने पास, हाँ सर है, तो रखो ना उसको वहां पे। देखो वी का इक्वेशन आ जाएगा, वी बराबर N H divided by two pi M. अब आर क्या है, ये सारा का सारा, यानी कि अलग कलर में लिखता हूं ना इसको, हाँ आर ये है, तो आर को मैं लिखूंगा यहां पे एन स्क्वायर अपॉन जेड, हरिहरन बेटा चार पाई दो मकई दो। अब देखो ये मास और ये मास कैंसिल, बड़ा इंपॉर्टेंट रिजल्ट है, कई बार पूछा जाता है कि जो वेलोसिटी है इलेक्ट्रॉन का किसी भी ऑर्बिट में और मास ऑफ इलेक्ट्रॉन, उनके बीच में क्या रिलेशन है। आप बोलेंगे मास तो भाई कैंसिल हो गया, कोई रिलेशन ही नहीं दोनों के बीच में, यानी कि मास के इंडिपेंडेंट होता है। एनीवेज पूरा इक्वेशन बना ले बेटा अपन, चलो पूरा इक्वेशन बना लेते हैं एक बार, है ना। और क्या क्या कैंसिल हो रहा है देखो तो, यहां से एक पाई गया, यहां से एक पाई गया, ठीक है ना। यहां से बेटा एक एच गया, यहां से एक एच गया। अब इसको पूरा एक बार लिख लेते हैं, ये टू गया, ये टू बन गया, ठीक है। तो वेलोसिटी बराबर, ये जो नीचे लिखी है चीजें सारी ऊपर आ जाएंगी, है ना बेटा। ये जो नीचे लिखी है बेटा ये सब ऊपर आ जाएगा। अच्छा ये एन भी गया, ये एन भी गया, है ना, एक एक एन चला गया। तो देखो z ऊपर आएगा, z ऊपर आएगा अपॉन ये n नीचे रहेगा n, बाकी ये सब तो कैंसिल हो चुके हैं, है ना, मल्टीप्लाइड बाई। अब देखो बेटा ये सब चीजें ऊपर आ रही है ना, तो ऊपर क्या क्या आ रहा है, two pi K E square, two pi K E square divided by, नीचे क्या बच रहा है बेटा, सिर्फ एक एच, है ना, यहाँ पे बच रहा है सिर्फ एक एच। ये आपका वेलोसिटी का इक्वेशन है, है ना, सही लिखा है ना मैंने, कुछ छूट गया हो तो देख लेना भाई, है ना, लिख लेना, बट छूटा तो नहीं होगा। देखो टू है, पाई है, के ई स्क्वायर ऊपर चला गया, जेड ऊपर आ गया, एन नीचे रहा, जेड बाई एन को मैंने साइड में लिख दिया, और ये एच है नीचे, है ना। अब इसमें भी आप देखोगे तो जेड की वैल्यू नहीं डालनी चाहिए आपको, कायदे से जेड की वैल्यू मत डालो आप, एन की वैल्यू भी मत डालो, तो क्वेश्चन पे डिपेंड करेगा। लेकिन बाकी जो बच रहा है टू पाई के, के का एक वैल्यू है, ई का एक वैल्यू है, एच का एक वैल्यू है। जब इसको डाला गया बेटा तो वेलोसिटी का जो इक्वेशन निकल के आया वो ये है, z अपॉन एन, है ना, z अपॉन एन, और इसकी जब वैल्यू डाली गई 2.2 इंटू टेन के पावर सिक्स मीटर पर सेकेंड, है ना। तो ये आपका 2.19 लिख लो, चलेगा, 2.2 भी चलेगा, टेन की पावर सिक्स मीटर पर सेकेंड और रेडियस में पॉइंट फाइव टू नाइन एंगस्ट्रॉम, है ना। तो ये आपका वैल्यू आता है। अब बोलेगा कि मान लो हाइड्रोजन है, मान लो एक क्वेश्चन बनाता हूं मैं कि भाई हाइड्रोजन है, हाइड्रोजन होते ही Z की वैल्यू वन हो गई, तो बताओ उसके पहले ऑर्बिट का, पहला ऑर्बिट मतलब n बराबर वन का, है ना, रेडियस कितना होगा और आपका ये कितना होगा, वेलोसिटी कितना होगा। तो रेडियस में आप लिखेंगे कि सर मेरे पास ये वाला फॉर्मूला है, n square by Z zero point five two nine angstrom. तो एन को भी वन रख दो, जेड को भी वन रख दो, ये भी वन, ये भी वन, तो आंसर कितना आएगा, आंसर आएगा आर बराबर zero point five two nine angstrom, खत्म। अब वेलोसिटी निकालनी है, वेलोसिटी का फॉर्मूला ये है, देखो z by N two point two ten के पावर सिक्स, इसको भी वन, इसको भी वन, है ना, ऊपर भी वन, नीचे भी वन, तो आंसर कितना आएगा टू पॉइंट टू टेन के पावर सिक्स मीटर पर सेकेंड।
इस तरीके से कुछ भी क्वेश्चन पूछ सकते हैं वो कि कौन सा एलिमेंट है उसका z आप डिसाइड कर लेंगे और कौन सा ऑर्बिट का बात चल रहा है, तो उस हिसाब से आप n डिसाइड कर लेंगे। N रख दिया, z रख दिया, you will get your answer. ठीक है बेटा, चलो तो अभी तक क्या क्या समझ में आया? देखो अभी तक समझ में आया कि जो रेडियस है proportional to one by M है, radius proportional to E square है। ये दो चीजें ही सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसलिए बता रहा हूं। देखो ना, रेडियस मास के इनवर्सनली प्रोपोर्शनल और ई स्क्वायर के भी इनवर्सनली प्रोपोर्शनल है ना। ये देखो, अच्छा उल्टा लिख दिया मैंने, सॉरी, मास के भी इनवर्सनली प्रोपोर्शनल और ई स्क्वायर के भी इनवर्सनली प्रोपोर्शनल है। ठीक, अगर मैं लिखूं वेलोसिटी प्रोपोर्शनल टू मास की पावर जीरो, मतलब मास पे डिपेंड नहीं करता है, सही है, बिल्कुल सही है। और वेलोसिटी प्रोपोर्शनल टू ई का स्क्वायर, ये देखो आप ऐसा भी कह सकते हो कि v और r एक दूसरे के इनवर्सनली प्रोपोर्शनल हैं, v और r। तो अगर r में, अगर r में वन अपॉन ई स्क्वायर था तो v में e स्क्वायर आना चाहिए। फिर आप बोलोगे सर उस लॉजिक से तो अगर r में वन बाई एम था तो v में m आना चाहिए। हाँ, v में m आना चाहिए था, बट जो v का और r का रिलेशन उसमें नीचे भी तो एक m है, ये देखो नीचे भी तो एक m है, इस m ने उस m को मार दिया, इसलिए m के इंडिपेंडेंट हो चुका है। ठीक है, अब देखो लास्ट एनर्जी है ना, एनर्जी। अब आप जानते हैं, लेट्स से आप काइनेटिक एनर्जी निकाल रहे हैं, किसी भी ऑर्बिट की आप काइनेटिक एनर्जी निकाल रहे हैं, क्या फॉर्मूला होता है? हाफ एम वी स्क्वायर। तो देखो हाफ एम, अब v कितना है, ये रहा आपका v, z by n two pi k E square upon h. तो इसको अगर मैं स्क्वायर करके लिखूं तो क्या आएगा, z square by n square, two pi था ना तो फोर पाई स्क्वायर हो गया, के ई स्क्वायर था तो के स्क्वायर ई की पावर फोर हो गया अपॉन एच स्क्वायर हो गया, बन गया एनर्जी का फॉर्मूला। मतलब मैं आपके लिए बहुत सिंप्लीफाई कर रहा हूं, मैंने रटाया सिर्फ रेडियस का फॉर्मूला है, वो भी न्यूमोनिक्स से, एन स्क्वायर बाई जेड, हरिहरन बेटा, चार पाई दो ले आना, मकई दो ले आना, आर आपको याद हो गया। एक बार आपको आर याद हो गया तो आप यहां से तुरंत वी का पता कर लेंगे क्या फॉर्मूला बनना चाहिए। आपको एक बार वी याद हो गया तो आप हाफ एम वी स्क्वायर में वी डाल दोगे तो आपको एनर्जी आ जाएगा, है ना। ये है आपका काइनेटिक एनर्जी। ठीक है, अब इसमें आप देखोगे ना बेटा, तो आप ध्यान से देखोगे अगर, तो हाँ ये देखो z square by n square को अलग कर लो, अंदर क्या बच रहा है देखो, मल्टीप्लाइड बाई फोर पाई स्क्वायर। अच्छा ये भी टू और टू से कैंसिल ही हो गया ना, तो टू लिख लें, है ना, फोर क्यों लिखें, टू लिख लेते हैं, यहाँ पे टू बच रहा है ना, तो मैं यहाँ पे लिख लेता हूँ बेटा टू, सही है ना, two pi square, right, two pi square. उसके बाद आपका आ रहा है देखो m mass of electron, के स्क्वायर ई की पावर फोर, है ना, and divided by h square, right, done. अच्छा अब देखो मेरी बात ध्यान से सुनना, अगर मैं काइनेटिक एनर्जी का भी ऐसा एक रिलेशन बनाऊँ मास के साथ, तो क्या रिलेशन है, प्रोपोर्शनल टू मास। इसको ना आप डायरेक्टली यहां से भी समझ सकते थे, यहां तक जाने की जरूरत नहीं थी, यहां से समझ सकते थे कि अगर वेलोसिटी मास के इंडिपेंडेंट है तो काइनेटिक एनर्जी और मास में क्या रिलेशन होगा। काइनेटिक एनर्जी होता है हाफ एम वी स्क्वायर, इसमें तो मास आ नहीं रहा कुछ भी, वेलोसिटी तो मास नहीं है ना, जो भी मास है वो तो यहीं पे है, तो भाई मास के डायरेक्टली प्रोपोर्शनल हो गया, तो लिख दिया मैंने। इतना करने की आवश्यकता भी नहीं थी। अगर आपको पता करना होता कि काइनेटिक एनर्जी और मास में क्या रिलेशन है, आप सिंपल बोलते हैं kinetic energy half M V square होता है, वी में मास का कोई रोल नहीं है, तो एक ही मास बच रहा है, तो kinetic energy proportional to mass हो गया, ठीक है ना। अब सिमिलरली देखो बेटा, काइनेटिक एनर्जी निकालनी है तो काइनेटिक एनर्जी होता है हाफ एम वी स्क्वायर। अब वी जो है वो ई स्क्वायर के प्रोपोर्शनल है, तो अगर काइनेटिक एनर्जी के लिए वी का स्क्वायर करूंगा तो ई स्क्वायर का स्क्वायर क्या होगा, ई की पावर फोर, इसलिए kinetic energy proportional to E की पावर फोर। यहां से क्रॉस चेक भी कर सकते हो आप, वही तो हुआ है ना भाई, मैंने वी रखा उसका स्क्वायर किया तो v proportional to E square, उसका स्क्वायर कितना हो जाएगा, ई की पावर फोर। तो ये जो ये तीन चीजें लिखी है ना बेटा, ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये तो आप फॉर्मूले से याद कर लोगे, हरिहरन बेटा वाले से, आर हरिहरन बेटा चार पाई दो ले आना, मकई दो ले आना, तो मकई दो है ना, तो एम और ई का स्क्वायर। फिर आप बोलते हैं वेलोसिटी मास के इंडिपेंडेंट होता है और वेलोसिटी आर के इनवर्स होता है, तो यहाँ पे वन अपॉन ई स्क्वायर, तो यहाँ पे डायरेक्ट ई स्क्वायर आ जाएगा। फिर आप बोलोगे काइनेटिक एनर्जी होती है हाफ एम वी स्क्वायर, अब वी में मास का कोई रोल तो है नहीं, तो हाफ एम वही वाला एम दिखेगा, एम आ गया। और काइनेटिक एनर्जी होता है half M V square, V square, तो वी है ई स्क्वायर के प्रोपोर्शनल, तो वी स्क्वायर होगा ई के पावर फोर के प्रोपोर्शनल। ये बड़ा इंपॉर्टेंट है। यहां पे आते हैं दोबारा, काइनेटिक एनर्जी बराबर क्या आया, Z square by N square. अब ये सारा कांस्टेंट है, इसमें अगर सभी वैल्यूज को डाल दिया जाए तो ये आता है 13.6 इलेक्ट्रॉन वोल्ट।
तो काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला है Z square by N square 13.6 electron volt. अगर पोटेंशियल एनर्जी निकाली जाए, कैसे निकालेंगे potential energy? K Q one Q two divided by R, उसमें आर की वैल्यू डाल देंगे। Q1 में चार्ज ऑफ इलेक्ट्रॉन, Q2 में चार्ज ऑफ न्यूक्लियस, Z E और E, है ना। पोटेंशियल एनर्जी अगर आप निकालोगे तो नेगेटिव आएगा, क्योंकि देखो इलेक्ट्रॉन का चार्ज नेगेटिव है, राइट, और न्यूक्लियस का पॉजिटिव है, तो एक पॉजिटिव एक नेगेटिव, तो पोटेंशियल एनर्जी Q1 Q2 में विद साइन रखते हैं तो माइनस आएगा। ये Z square by N square उसमें भी आता है, लेकिन ये जो वैल्यू है ना, ये आती है 27.2 इलेक्ट्रॉन वोल्ट। बस इतना याद रखना है कि अगर मैग्नीट्यूड की बात की जाए तो potential energy double of kinetic energy होता है। मैग्नीट्यूड की बात कर रहा हूं मैं। तो सोचो अगर फॉर्मूला लिखना होता मेरे को, ये तो काइनेटिक एनर्जी का फॉर्मूला मैंने लिखा है, अगर पोटेंशियल का लिखना होता तो यहाँ पे 2 के जगह 4 आ जाता, तो पोटेंशियल का फॉर्मूला बन जाएगा। मतलब समझ गया ना मैं क्या कह रहा हूँ, पूरा लिखने की जरूरत तो नहीं ना बेटा। यहाँ पे बस आपका 4 आ जाता है क्योंकि डबल है, potential energy is double of kinetic energy. और यहाँ पे अगर 13.6 आया काइनेटिक में तो पोटेंशियल में 27.2 आता है माइनस साइन के साथ। अब सोचो अगर ये आपका काइनेटिक है, आपका पोटेंशियल है, तो टोटल एनर्जी क्या होगी, दोनों को जोड़ोगे आप तो minus twenty seven point two plus thirteen point six पता कितना आएगा, ये आएगा minus thirteen point six Z square upon N square. Done and dusted. तो अब हमारे पास सारे फॉर्मूले डेराइव हो चुके हैं, ठीक है। ये देखिए यहां पे हमने लिखा है वेलोसिटी का फॉर्मूला, इसका वैल्यू सॉल्व करके आता है टू पॉइंट टू टेन की पावर सिक्स, ठीक। इस पेज में हमने लिखा है बेटा रेडियस का फॉर्मूला, जो याद करने का न्यूमोनिक भी बता दिया मैंने, इसको सॉल्व करके आता है पॉइंट फाइव टू नाइन एंगस्ट्रॉम। और फिर तीसरे पेज में आपका लिखा बेटा काइनेटिक एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी का फॉर्मूला, ये देखो ये पूरा का पूरा फॉर्मूला लिखा है बेटा, और इसका वैल्यू आता है थर्टीन पॉइंट सिक्स। डन। चलो तो आज मैंने आपको सारा बेसिक बेसिक जो है वो करा दिया है, और कल बेटा जो क्लास होगी उसमें हम लोग और इसके आगे बढ़ेंगे, एनर्जी लेवल्स वगैरह पढ़ेंगे। ये वाला क्वेश्चन जरूर करके आना आप लोग, है ना, ये आपका होमवर्क है, ये वाला क्वेश्चन बेटा आपका होमवर्क है, इसको करके आना, ठीक है। चलिए बच्चों मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए bye bye, have a nice day, see you soon, bye.